नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Diwan sir पे। आज आपके लिए मैं करंट अफेयर की धाकड़ क्लास लेकर आया हूं। जी हां बिल्कुल, हरियाणा में बहुत सारे आंकड़े बदल चुके हैं। जो आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट दो हज़ार बीस इक्कीस की जो अभी हाल फिलहाल में जारी की गई है, तो उसमें हम बात करें तो हरियाणा के जो आंकड़े हैं, जैसे हरियाणा के अंदर तहसील का आंकड़ा बदल चुका है, उप तहसील का आंकड़ा बदल चुका है और उपमंडल का आंकड़ा बदल चुका है। इसके अलावा मैं बात कर लूं तो नगर निगम, नगर परिषद, नगर पालिकाओं के आंकड़े बदल चुके हैं और भी बहुत सारा करंट अफेयर इस क्लास में आपको देखने को मिलेगा। तो जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन आपके सामने रहेगा कि प्रस्तावित परिसीमन वर्ष 2026 में हरियाणा विधानसभा की सीटें बढ़कर हो जाएगी। तो हरियाणा विधानसभा की सीटें बढ़कर कितनी हो जाएगी, यानी 2026 में एक संभावित बताई जा रही है, तो ये हो जाएगी जी कितनी, 126 हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, 126। आसान है, 2026 में कितनी हो जाएगी, 126 हो जाएगी। अभी कितनी है दोस्तों, अभी 90 सीटें हैं। कितनी है अभी, 90 सीटें हैं। तो ये बदलेगी तो भाई इसके साथ आरक्षित भी बदलेगी, उन पर भी नज़र डालेंगे, और लोकसभा की भी बदलेगी, है ना। परिसीमन आयोग तो लोकसभा और विधानसभा दोनों की सीटें हैं, वो मतलब क्या है, चेंज करता है। तो देखिए आगे बात करूं मैं, प्रस्तावित परिसीमन 2026 के अनुसार हरियाणा में लोकसभा की सीटें बढ़कर हो जाएगी। तो हरियाणा में लोकसभा की सीटें हाल फिलहाल में कितनी है, 10 है। तो बढ़ के कितनी हो जाएगी दोस्तों, ये ये बढ़कर आपकी हो जाएगी 14। कितनी हो जाएगी, 14 हो जाएगी। और इस क्लास की पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिलेगी रात को 9 बजे। भी पहले नहीं डालूंगा, नहीं तो कोई वीडियो नहीं देखेगा। रात को 9 बजे आपको टेलीग्राम में विद आंसर इसकी पीडीएफ मिलेगी। टेलीग्राम बॉक्स, टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यहाँ जाओगे ना आप, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक निशान होता है इस टाइप का, यहाँ नीचे नीचे देखोगे इस साइड में मिलेगा, तो उस पर क्लिक करोगे ना तो नीचे लिखा आएगा टेलीग्राम लिंक पर क्लिक करने के लिए, यहाँ क्लिक करिए, वहाँ कर लेना, आपके सामने पीडीएफ आ जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने रहेगा कि प्रस्तावित परिसीमन वर्ष 2026 में हरियाणा में आरक्षित विधानसभा की सीटें बढ़कर हो जाएगी। तो विधानसभा की आरक्षित बढ़कर कितनी हो जाएगी, वैसे तो हो जाएगी 126, अब आरक्षित कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगी जी आरक्षित आपकी कितनी हो जाएगी, 25 हो जाएगी। 126 के पीछे कितनी हो जाएगी, 25 हो जाएगी। याद कर लोगे, आसानी है। आगे देखिए उसके बाद में अगला क्वेश्चन, प्रस्तावित परिसीमन वर्ष 2026 में हरियाणा में आरक्षित लोकसभा की सीटें बढ़कर हो जाएगी, यानी लोकसभा की सीटें बढ़कर हो जाएगी। तो ये क्वेश्चन तो एक मिनट भाई, तो दोस्तों इस क्वेश्चन में थोड़े से आंसर गड़बड़ है, वो बता देता हूँ। देखिए आपको पता है कि लोकसभा की अभी 10 सीटें हैं, 10 के पीछे कितनी आरक्षित हैं? 2, और ये हो कितनी जाएगी? 14 हो जाएगी, तो इसके पीछे 3 आरक्षित हो जाएगी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? 3 रहेगा। क्वेश्चन नंबर अगला आपके सामने रहेगा स्क्रीन पे, वर्तमान हरियाणा में नगर निगम कितने? तो वर्तमान हरियाणा में नगर निगम की संख्या अभी 11 है, एक बार अपने बढ़कर मानेसर बढ़ चुका है, तो है ना कितनी हो चुकी है? 11 हो चुकी है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन, वर्तमान हरियाणा में नगर परिषद कितनी है? तो वर्तमान हरियाणा में नगर परिषद की संख्या 20 है। कितनी है दोस्तों? नगर परिषद की संख्या वर्तमान में 20 है। बिल्कुल OFFICIAL DATA है, इस पर किसी प्रकार का कोई शक नहीं होना चाहिए किसी को। अगला क्वेश्चन, वर्तमान हरियाणा में नगर निगम या सॉरी नगर पालिकाओं की संख्या कितनी है? तो नगर पालिकाओं की संख्या 57 है। हाल फिलहाल में तो यही है इन तीनों की, आगे अगर कोई चेंजिंग होती है तो उसके बारे में आपको अपडेट कर दिया जाएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, हरियाणा में कितने गांव को 24 घंटे बिजली दी जा रही है? हरियाणा में हाल फिलहाल में कितने गांवों को 24 घंटे बिजली दी जा रही है? तो हरियाणा के अंदर मैं बात कर लूँ और आप ऑप्शन रहेगा इसका डी, यानी 5270 गांवों को हरियाणा में बिजली दी जा रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रहे दोस्तों। आगे चले, अगला क्वेश्चन रहेगा कि 100% वैक्सीनेशन करने वाला पहला गांव गोविंदपुरा बना है। कौन सा बना है? गोविंदपुरा। ये किस जिले में है? तो गोविंदपुरा भाई जो अभी ये अपने एग्जाम हो रहे हैं ना जितने भी स्वास्थ्य से संबंधित, उनमें ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है। तो ये दादरी जिले में, किस जिले में है? दादरी जिले में है। वैक्सीनेशन 100% गोविंदपुरा में हुई है, हरियाणा का पहला गांव बना है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सबसे अधिक वैक्सीनेशन वाला वैक्सीनेशन वाला अपने बात करें जिला कौन सा है, सबसे आगे कौन सा चल रहा है? तो ये गुरुग्राम चल रहा है, अच्छी आबादी है, पढ़े लिखे लोग हैं, यहाँ वैक्सीनेशन लगा रहे हैं। सबसे पीछे नूह चल रहा है, ठीक है। सब्सक्राइब कर लेना जिसने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हरियाणा के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो हाल फिलहाल में हरियाणा के जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं वो है धनपत सिंह। कौन है भाई? धनपत सिंह। याद करें कि हरियाणा मुख्य निर्वाचन आयुक्त यानी हरियाणा निर्वाचन आयोग है, वो चाहता है कि कोई चुनाव में निर्वाचन में कोई धन ना बांटे, तो धनपत सिंह को ही बना दिया गया, ठीक है। अगला देखिए, हरियाणा में कुल कितने गांव हो चुके हैं? तो हरियाणा में हाल फिलहाल में कितने गांव हो चुके हैं? ये तो अगर बात करें 6841, ये तो 2011 की जनगणना के अनुसार थी। अभी हाल फिलहाल में हरियाणा में कितने गांव हो चुके हैं? तो राइट आंसर रहेगा तीन हज़ार सात हज़ार तीन सौ छप्पन। कितना रहेगा? 7356 सही आंसर इसका रहेगा। क्वेश्चन नंबर अगले पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला आपके सामने है, हरियाणा में कुल कितनी ग्राम पंचायतें हैं? तो आज से 4-5 दिन पहले सीएम मनोहर लाल खट्टर ने ट्वीट करके बताया कि हरियाणा के अंदर कितनी ग्राम पंचायतें हैं, ठीक है। तो हरियाणा के अंदर ग्राम पंचायतों की बात करूं मैं तो अभी हाल फिलहाल में छः हज़ार एक सौ सतानवे है। कितनी है? छः हज़ार एक सौ सतानवे है, हो जाएगा ना। तो ये भूमि का ब्यौरा लिया गया तो सीएम ने कहा कि हरियाणा के अंदर छः हज़ार एक सौ सतानवे पूरे हरियाणा को कवर कर लिया गया है, ठीक है। इस टाइप में कोई मतलब न्यूज़ थी तो छः हज़ार एक सौ सतानवे, और ये अपडेट पंचायती राज G O V dot in पे भी यही दे रखी है। आगे चलें, हरियाणा के अंदर बात करें तो बताइए हरियाणा के किस ज़िले में पंचकर्म वेलनेस सेंटर स्थापित किया जाएगा? पंचकर्म वेलनेस सेंटर स्थापित होगा तो ये कहाँ होगा? ये मतलब क्या है, आयुर्वेद से जुड़ा हुआ है, तो ये पंचकूला में होगा। पंचकूला में दोस्तों थापली हर्बल पार्क है। मोरनी सुना है ना आपने, मोरनी, मोरनी में थापली हर्बल पार्क है और थापली हर्बल पार्क के अंदर, मोरनी के अंदर पंचकर्म वेलनेस सेंटर की स्थापना की जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला आपके सामने रहेगा, कौन सा जिला टूरिज्म हब के रूप में विकसित किया जाएगा या विकसित होगा? तो कौन सा जिला टूरिज्म हब के रूप में विकसित होगा? तो भाई पंचकुला जिला है, वो टूरिज्म हब के रूप में विकसित होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये वाला। अभी तक जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दो, भी कंजूसी मत किया करो, टाइप करके इतने बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन लेके आया हूँ आपके लिए मैं। हरियाणा की किस नदी पर सोमवती या सोमवती विराज बनेगा? सोमवती विराज बनेगा किस नदी पे बनेगा? तो ये सोमवती विराज आपका बनेगा भाई सरस्वती नदी पर। सरस्वती नदी पर सोमवती विराज बनाया जा रहा है आदि बद्री नामक स्थान पे। किस स्थान पे? आदि बद्री नामक स्थान पे। आदि बद्री नामक स्थान पे ना सोमवती विराज बनाया जा रहा है। याद रहे सरस्वती नदी पर। आदि बद्री कहाँ पड़ता है आपका? यमुना नगर में है। क्वेश्चन नंबर अगला आपके सामने रहेगा कि बताइए सरस्वती नदी के संरक्षण हेतु हरियाणा सरकार ने कितने करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? तो हरियाणा सरकार ने कहा है कि सरस्वती नदी के संरक्षण हेतु हम 500 करोड़ रुपए लगाएंगे। कितने? 500 करोड़ रुपए लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर अगला आपके सामने रहेगा, अब तक हरियाणा के कितने गांव लाल डोरा से मुक्त बन चुके हैं? तो हरियाणा में अब तक कितने गांव लाल डोरा से मुक्त बन चुके हैं? यहाँ पे पहले से लिखा हुआ है। तो भाई हरियाणा में लाल डोरा से मुक्त गांव बन चुके हैं। राइट आंसर क्या रहेगा? ए, पाँच सौ चौरासी गांव। ये यहाँ तो लिखा रह गया, एग्जाम में लिखा नहीं मिलेगा, ठीक है। अच्छे से एक एक चीज़ को कवर कर लेना। पाँच सौ चौरासी गांव लाल डोरा से मुक्त। अंग्रेजों के टाइम में ना ये लाल डोरा परंपरा चलाई गई दोस्तों। लाल डोरा परंपरा होती है कि जिसका घर है ना, बात करें लाल डोरे के अंदर है, लाल डोरे के अंदर है वो रजिस्ट्रेशन होगा, और लाल डोरे के बाहर है वो क्या होंगे भाई, वो अपने पंचायत की भूमि पे होते हैं। ढाणी वगैरह को छोड़ दो, बात अलग है। और अगर बात करें लाल डोरा मुक्त बनाने के लिए हरियाणा सरकार ने कौन सी योजना चलाई है, तो लाल डोरा मुक्त बनाने के लिए हरियाणा सरकार ने योजना चलाई है स्वामित्व योजना। स्वामित्व योजना के तहत अब तक दो पाँच सौ चौरासी गाँव लाल डोरे से मुक्त हो चुके हैं। कमेंट बॉक्स में बताओगे हरियाणा का पहला लाल डोरा मुक्त गांव कौन सा बना था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, प्रश्न रहेगा कि हरियाणा में कुल कितनी उप तहसील है? तो आंकड़े बदल चुके हैं, जैसा मैंने आपने को थंबनेल में लिखा और वैसा ही यहाँ पे भी है। हरियाणा के अंदर 50 से घटकर उनचास हो गई है। हरियाणा में कितनी उप तहसील हैं? तो आपको करना है जी उप तहसील हरियाणा में 49, कितनी? 49, 49, 49 हो जाएगा ना, शतक से एक कम है। अगला देखिए, हरियाणा में कुल कितने उपमंडल हैं? हरियाणा में कुल कितने उपमंडल हैं? तो हरियाणा के अंदर उपमंडल हो चुके हैं 74। कितने हो चुके हैं? 74। कितने हो चुके हैं? 74, चौहत्तर हरियाणा में उपमंडल हो चुके हैं। इसका प्रूफ भी दिखाऊंगा भाई, ठीक है, इस वीडियो में इसका लास्ट में प्रूफ भी मिलेगा आपको। अगला देखिए, हरियाणा में कुल कितनी तहसील है? तो हरियाणा में तहसील बात करें 93 से 94 हो चुकी है, तिरानवे से कितनी? चौरानवे हो चुकी है। जैसे कि 50 क्या थी अपनी पहले उप तहसील थी, वो घट गई एक, उनचास हो गई, इधर ये एक बढ़ गई, मतलब उप तहसील तहसील बन गई। अब कौन सी बनी है आप कमेंट बॉक्स करके जवाब देना, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको अगली वीडियो में बताया जाएगा। आगे चलें, अगला आपके सामने देखिए, हरियाणा में कुल कितने खंड हैं? तो हरियाणा में एट प्रेजेंट टाइम खंड ब्लॉक, खंड मतलब बोले तो ब्लॉक, हरियाणा में कितने खंड है? खंड आ जाए, प्रखंड आ जाए, ब्लॉक आ जाए, एक ही बात होती है। हरियाणा में 142 खंड, 142 ब्लॉक हैं, हो जाएगा ना, 142 ब्लॉक है। तो दोस्तों ये थे आपके लिए क्वेश्चन। अभी तक जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अच्छी लगी हो तो अपने यार दोस्तों को शेयर करें। मेरे हिसाब से ये पूर्णतः एकदम ऑफिशियल डाटा के आधार पे क्लास थी। अब आपको मैं इसका प्रूफ दिखा देता हूँ, ठीक है। तो प्रूफ दिखाने के लिए आपको मैं अभी एक मिनट लगेगा, एक मिनट रुक जाओ भाई, ठीक है। ये रही प्रूफ के तौर पे, देख लो भाई, ठीक है। बार बार नहीं दिखाऊंगा, एक ही बार दिखाऊंगा। यहाँ देखिए, दे-, देख दिखाई दे रहा होगा आप सभी को, हरियाणा सरकार आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2020-21, ये अपने जो, आ, अर्थ एवं सांख्यिकी विश्लेषण विभाग है हरियाणा सरकार का, जो कि सेक्टर 4 पंचकूला में है, उन्होंने जारी किया है। ये देख सकते हो इसके बारे में। यहाँ देखिए, हरियाणा एक दृष्टि में देख रहे होंगे ना आप सभी, दिख रहा है ना। इसमें देखिए 2000 जनवरी 2021 के अनुसार, यहाँ तक तो आंकड़े 2000 जनवरी 21 के अनुसार है। तो हरियाणा के अंदर मंडल कितने 6, जिले कितने 22, उपमंडल कितने 74, तहसील कितनी 94, उप तहसील कितनी 49, खंड कितने 142। अब नीचे वाले है ना दोस्तों, ये वाले जनगणना वाले आधारित है। कहीं आपको जी आपने 7356 तो गांव करवाई है, यहाँ तो गांव उतने ही दे रखे हैं, तो ये तो 2011 के अनुसार ही दिए हुए हैं, ठीक है। तो गुड बाय, राम राम, नमस्ते। क्लास अच्छी लगी हो, प्रूफ भी दिखाया आपको, तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। इस वीडियो पे है ना मेरे को कम से कम अपने बात करें 50,000 व्यू चाहिए। अगर आप सहयोग दोगे तो ज़रूर मिलेंगे। गुड बाय, राम राम, नमस्ते।